Hello friends, welcome to Indianstudy. Indianstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Hindi का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त भी कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने, अगरबत्ती की सुगंध से थकावट दूर हो गई, इस वाक्य में आपको बताना है कि किस प्रकार का काल है। जल्दी बताओ। अगरबत्ती की सुगंध से थकावट दूर हो गई, इसमें कौन सा काल है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा यहां पर हो जाएगा आपका सामान्य भूतकाल, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन यहां पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। काल अगर आपने टॉपिक नहीं पढ़ा है तो भैया अनअकैडमी पर पढ़ा चुका हूं, आपको बार बार बोल चुका हूं, तो एक बार आकर के देखोगे तो समझ में आएगा। कबीर जी की रचनाएं निम्नलिखित में से किसमें संकलित हैं? जल्दी बताओ। तो किसमें संकलित हैं? बीजक में। और बीजक जो है वो सबक रमैनी, इनका जो है वो मिश्रण है। ठीक है, इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लोहे के चने चबाना, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प इस मुहावरे का उचित अर्थ दर्शाता है? जल्दी बताओ। तो लोहे के चने चबाना, इसका मतलब हो जाएगा आपका बहुत कठिनाई का सामना करना। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से आपको अकुलाना का समानार्थी शब्द बताना है कि अकुलाना का समानार्थी शब्द क्या होगा। अकुलाना का समानार्थी शब्द हो जाएगा आपका व्याकुल होना। चौथा ऑप्शन यहां पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर, करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं एसएससी जीडी में बम्पर वैकेंसी वैकेंसी आई हुई है, है ना। ऐसे में आपको जरूरत होती है एक ऐसी बुक की जिसमें आपको लास्ट ईयर के क्वेश्चंस पेपर भी मिल जाएं और उसी लास्ट ईयर के क्वेश्चंस पेपर को ध्यान में रखते हुए जो प्रैक्टिस सेट बनाए हुए हैं वो प्रैक्टिस करने को मिल जाए, तो आप अपनी तैयारी जो है वो बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। तो इन्हीं सारी बातों का ख्याल करते हुए चक्षु पब्लिकेशन, कौन सी दोस्तों, देखो मैं आपको बताता हूं, चक्षु पब्लिकेशन आप लोगों के लिए ये एक प्रैक्टिस बुक लेकर के आई है जिसमें आठ तो आपके सॉल्व पेपर दिए हुए हैं लास्ट ईयर के, और उसी पर आधारित बीस प्रैक्टिस टेस्ट जो है वो आप लोगों के लिए बनाए गए हैं। बत्तीस सौ से ज्यादा आपको यहाँ पर बहुविकल्पीय के लिए प्रश्न मिल जाएंगे, देख लीजिए। ये पूरा इंडेक्स दिया हुआ है कब कब के एग्जाम, 2019 के एग्जाम, 2015 के एग्जाम, 13 के एग्जाम, 12 के एग्जाम, 2011 के एग्जाम, जो भी आपके एसएससी ऑर्गेनाइज करवा चुकी है जीडी के एग्जाम, वो सारे इसमें समाहित हैं और उसी पर आधारित एक से लेके 20 तक के पूरे प्रैक्टिस सेट जो हैं वो आप लोगों के लिए दिए गए हैं। अब ये बुक मैं आपको रिकमेंड क्यों कर रहा, उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ। कोई भी आपने सेट पेपर लगाया है, ये वाला है ना, ये पहले ही सेट पेपर लगा लिया, पूरा क्वेश्चंस लगा लिए एक से लेके 100 तक के, और 100 के पहले देखो यहाँ पर आपको ऑप्शन में Hindi भाषा दी हुई है, इंग्लिश भाषा भी दी, इंग्लिश भाषा जो भी आपने सेलेक्ट किया हुआ होगा फॉर्म में उसी के अकॉर्डिंग आपको एग्जाम जो है वो करना है। ये आपके आंसर की दी हुई है, यहाँ पर देख लीजिए। फिर आपको जो उत्तर दिया हुआ है ना, ये व्याख्या सहित दी हुई है। यही चीज़ इस बुक को खास बनाती है।
तो यही मैं आपसे बोलूँगा कि आप कोई भी पब्लिकेशन की परचेस करो बुक, तो आप उसमें ये देखना कि जो क्वेश्चंस आपको नहीं आ रहा है उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए एंड में सॉल्यूशन दिया या नहीं दिया। ये बुक आप लोगों के लिए अच्छी है इसलिए बता रहा हूँ। और सबसे अच्छी बात पता क्या है, इनके सॉल्व पेपर और गाइड बुक भी आती है जिसमें आप अपनी तैयारी को जो है वो बेहतर से बेहतर कर सकते हैं और तैयारी को मजबूत कर सकते हैं। तो सारा कुछ आपको पैकेज चक्षु पब्लिकेशन में देखने को मिल जाएगा अगर आप एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से परचेस कर सकते हो। आपको बता दूं, लिंक से परचेस करना नहीं चाह रहे तो नहीं करो, ऑफलाइन मार्केट से भी आप जाकर के परचेज कर सकते हो, मुझे कहीं भी कोई भी आपत्ति नहीं है, ठीक है, जो भी आपको सूटेबल लगे। फिलहाल इतना ही बताना था। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि यह देखिए अरविंद से शिशु वृंद कैसे सो रहे हैं, तो आपको बताना है कि इसमें अरविंद शब्द क्या है, जल्दी बताओ। तो अरविंद शब्द जो है ये एक उपमान है, दूसरा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जहां शब्दों के अर्थ में चमत्कार स्पष्ट हो वहां कौन सा अलंकार होता है, जल्दी बताओ। जहां शब्दों के अर्थ में चमत्कार स्पष्ट हो तो वहां पर आपका अर्थों में चमत्कार हो रहा तो अर्थालंकार होगा। चौथा option correct. Fill in the blanks, खिड़की का शीशा तोड़ा है, फिल इन the blanks बता दे। जिसने खिड़की का तोड़ा शीशा तोड़ा है वह बता दे, तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द को पहचानना है, कौन सा शब्द पुल्लिंग शब्द है, जल्दी बताओ सर। कपड़ा, कपड़ा शब्द जो है वो एक पुल्लिंग शब्द है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। आप निसंकोच चले जाओ, इस वाक्य में त्रुटि सुधारने के लिए निम्नलिखित में से सही वाक्य को छांटें, जल्दी बताओ, सही वाक्य आपको करना है, ये देख लीजिए। आप निसंकोच चले जाइए, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विशेषण की सर तीन अवस्थाएं होती हैं, मूल अवस्था पहली अवस्था हो गई, दूसरी तथा तीसरी आपको बताना है। तो विशेषण की तीन अवस्था होती हैं, मूल अवस्था, उत्तरावस्था और उत्तमावस्था, ठीक है। तुलना के आधार पर विशेषण तीन प्रकार के होते हैं, बता दिए तीनों के तीनों। प्रचुर का आपको विलोम शब्द बताना है सर, प्रचुर का विलोम शब्द क्या होगा, तो प्रचुर का विलोम शब्द हो जाएगा आपका अल्प, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। बंधु शब्द का आपको बहुवचन बताना है कि बंधु शब्द का बहुवचन क्या होगा, तो बंधु शब्द का बहुवचन होगा आपका बंधु वर्ग, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। यहाँ लगभग कोई दो दर्जन के करीब संतरे हैं, इस वाक्य की अशुद्धि दूर करके इसको शुद्ध वाक्य में चयन करना है, जल्दी बताओ। यहाँ लगभग दो दर्जन संतरे हैं सर, दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोयले की दलाली में मुंह काला, इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है, जल्दी बताओ। ऑप्शन ये हैं, तो सही आंसर हो जाएगा बुरा काम बदनामी का कारण बन जाता है, पहला ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा सही जोड़ा है, जल्दी बताओ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? सुमित्रा नंदन पंत की चिदम्बरा है, चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। Delhi fill in the blanks, Meerut fill in the blanks, दूरी लगभग सत्तर किलोमीटर है। दिल्ली से मेरठ की दूरी लगभग सत्तर किलोमीटर है, तो यहां पर आपका चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा। बढ़िया क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से उन्नत शब्द का आपको, उन्नत शब्द क्या दर्शाता है? उन्नत शब्द जो है वो शब्द की दृष्टि से कैसा शब्द है? तो उन्नत शब्द जो है वो एक विशेषण शब्द है सर। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका मथुरा, आगरा, धौलपुर, ग्वालियर आदि क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सी बोली बोली जाती है? तो यहाँ पर ब्रज भाषा बोली जाती है सर। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से दिए गए विकल्पों में से भाल का समानार्थी शब्द कौन सा होगा? भाल का समानार्थी शब्द होगा आपका मस्तक। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। एक पंथ दो काज, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प इस लोकोक्ति का उचित अर्थ दर्शाता है? एक पंथ दो काज का अर्थ क्या होगा? तो सही आंसर होगा एक समय में दो कार्यों की सिद्धि, चौथा ऑप्शन करेक्ट। महादेवी वर्मा को नीरजा के लिए कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ? जल्दी बताओ, नीरजा के लिए। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? सक्सेरिया पुरस्कार। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से बुढ़िया का बहुवचन आपको बताना है कि बुढ़िया का बहुवचन क्या होगा। तो बुढ़िया का बहुवचन क्या हो जाएगा सर? बुढ़िया, यानी कि यहां जोड़ करके इसका बहुवचन बनाएंगे। पहला ऑप्शन करेक्ट, आकारांत शब्द है इसलिए। विकीर्ण शब्द का विपरीतार्थी शब्द आपको बताना है, जल्दी बताइए विकीर्ण शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? एकत्र, यानी कि पहला ही ऑप्शन करेक्ट। दिव्या और Saumya fill in the blanks में बड़ी हैं। दिव्या और सौम्या में कौन बड़ी है? तो कौन शब्द आएगा यहाँ? तीसरा ऑप्शन करेक्ट। दिए गए विकल्पों में से आपको प्रतिक्रिया शब्द का पर्यायवाची शब्द बताना है कि कौन सा पर्यायवाची शब्द होगा प्रतिक्रिया शब्द का। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? प्रत्युत्तर, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। मेरी बहन उच्च शिक्षा fill in the blanks Australia जा रही है। मेरी बहन उच्च शिक्षा के लिए ऑस्ट्रेलिया जा रही है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में के किस भाग में जो है वो त्रुटि है उसको पहचानना है। देखो, आधुनिक Hindi के सबसे सशक्त कवित्रियों में से एक होने के कारण उन्हें आधुनिक मीरा के नाम से जाना जाता है। तो बताइए किसके किस पार्ट में गलती है? तो किस पार्ट में गलती है जल्दी बताइए। तो इसके सर पहले ही पार्ट में गलती है, आधुनिक Hindi, Hindi के स्थान पर आधुनिक युग आएगा। आधुनिक Hindi थोड़ी ना पढ़ा आपने, आधुनिक युग पढ़ा, आधुनिक युग, तो आधुनिक Hindi के देखो तीसरे यानी कि तीसरा ऑप्शन करेक्ट होगा, पहले पार्ट में गलती है। शुद्ध वाक्य आपको पहचानना है, जल्दी बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, छी कितना घृणित दृश्य है, तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट होगा। हनुमान की पूंछ में लगन ना पाई आग, लंका सगरी जल गई, गए निशाचर भाग, इसमें कौन सा अलंकार है? हनुमान की पूंछ में आग भी नहीं लगी, लंका भी सारी जल गई और जितने भी राक्षस थे वो भी भाग गए। तो यहाँ हनुमान जी की पराक्रमता का बड़ा चढ़ाकर वर्णन किया है, इसलिए यहाँ अतिशयोक्ति अलंकार होगा। वेदों की संख्या कितनी है सर, जल्दी बताओ। तो वेदों की संख्या कितनी है सर? चार है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। दिए गए विकल्पों में से आपको पवित्र शब्द, पवित्रता का विशेषण रूप कौन सा होगा ये आपको बताना है। तो पवित्रता का विशेषण रूप होगा आपका पवित्र, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चिरजीवो जोरी जुरे क्यों ना स्नेह गंभीर, को गटी के ब्रज बानो हे हलधर के वीर, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ पर आपका रूपक अलंकार है, पहला ऑप्शन करेक्ट। साकेत महाकाव्य पर कवि मैथिली शरण गुप्त को कौन सा पारितोषिक प्राप्त हुआ? तो सही आंसर हो जाएगा आपका मंगला प्रसाद, यानी कि चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आज हर कोई मानसिक तनाव से बीमारी बीमार दिखता है, इस वाक्य में हर कोई किस प्रकार का शब्द है? तो एक सदैव एक वचन के रूप में प्रयुक्त होने वाला शब्द है, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। गांधी को राष्ट्रपिता कहा गया, वाक्य में संज्ञा किस रूप में प्रयुक्त, किस रूप में परिवर्तित हो रही है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, गांधी को राष्ट्रपिता कहा गया, इस वाक्य में व्यक्तिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा के रूप में जो है वो संज्ञा परिवर्तित हो रही है। निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग शब्द को पहचानिए, कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है? जुराब। जुराब शब्द जो है वो एक स्त्रीलिंग शब्द है। निम्नलिखित में से धूर्त शब्द का आपको मुहावरा बताना है कि धूर्त शब्द के लिए उचित मुहावरा कौन सा होगा। इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके 40 Hindi के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट करवा दिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।